जेएनएनयूआरएम योजना अंतर्गत केंद्र सरकार की तरफ से मनपा को मिली 240 बसों की आयु समाप्त हो रही है। मई के बाद ये बसें कबाड़ बन जाएंगी। वहीं दूसरी तरफ नई इलेक्ट्रिक बसों की खरीदी के लिए बहत्तर करोड़ रुपए मिलने के बाद भी प्रशासन की तरफ से निविदा निकालने के लिए कोई हलचल दिखाई नहीं दे रही है।
ऐसे में अगर पुरानी बसें कबाड़ हुई और नई बसें नहीं मिली तो भरी गर्मी में शहर बस सेवा चरमराने के प्रबल आसार हैं। पर्यावरण परक सार्वजनिक यातायात के लिए केंद्रीय नीति आयोग ने nagpur मनपा को इलेक्ट्रिक बस की खरीदी के लिए 190 करोड़ रुपए की निधि मंजूर की। इनमें से बहत्तर करोड़ रुपए प्राप्त भी हो गए, लेकिन निविदा नहीं निकाले जाने से खरीदी प्रक्रिया प्रभावित होने के आसार हैं। 240 बसों के कबाड़ होने के साथ ही निजी ऑपरेटरों की एक बसों के भरोसे शहर बस सेवा होगी। एक बसों की आयु 2026 में समाप्त हो जाएगी। ऐसे में परिवहन सेवा में शामिल सभी डिजिटल बसें चार वर्ष में कबाड़ हो जाएंगी। मनपा की कार्यकारी अभियंता श्वेता बनर्जी ने बताया कि 115 बसों के लिए अगले सप्ताह निविदा निकाली जाएगी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.